तो अभी यह 100 यहां पर आ गया है अभी हो सकता है कि इससे उपर भी कोई ट्री होता तो हमें आई को फिर से उपर पहुचाना होता इस आई को यहां लाना पड़ता ताकि यह उपर सर्च कर सके तो आई के अंदर आई माइनस वन बै टू हो जाता तो यह आई जो है यहां आकर शिफ्ट हो जाता और यह फिर से चेक करता रहता उपर तो यह हुआ इंसर्शन अभी देखते हैं डिलीशन कैसे होगा अभी डिलीशन इन मैक्सिमम हीप कर रहे हैं डिलीट करते हैं हम रूट नोट को इस 20 हो तो रूट क्या है कि आप इसको तो डिलीट कर दो और जो लास्ट अलिमेंट है जयने कि 12 इसको इसमें कॉपी कर दो तो चेंजिस करने के बाद यह कुछ ऐसा बनेगा कि यहां पे जो 12 है यह रूट में आ जाएगा 11 यही रहेगा 15 यही रहेगा यहां पे 10 रहेगा यहां पे 8 और यह 12 तो ऊपर जा चुका है लेकिन अभी हमें इसको अरेंज भी तो करना पड़ेगा यह maximum heap है ही नहीं पेरेंट छोटा है चिल्रन से तो इसको करेंगे heapify है heapify बोलता है कि अपने heap को arrange करना ताकि वह maximum heap बन पाए तो यह देखते हैं कैसे होगा तो exams में तो आप normally ऐसी ही चेंज कर दोगे कि 15 ऊपर कर देना 12 यहां पे लेकिन इसका logic क्या है कि देखिए कि इंडेक्स हैं इंडेक्स जीरो वन टो थ्री फॉर यह इसके इंडेक्स हैं तो a of 0 के अंदर मैंने a of अच्छा यह 5 होता इंडेक्स अगर यह वाले की बात करें a of 5 रख दिया a of 0 के अंदर a of 5 यह नि 20 की जंगा अब यह आ गया 12 अब देखिए मुझे चेक करना है कि इन तीनों में से 12 11 और 15 में से रूट कौन बनेगा तो देखिए left child निकालने का formula मुझे पता है 2i plus 1 होता है और right child निकालने का formula होता है 2i plus 2 तो left child निकल कर आएगा इसके लिए i अगर 0 है इसके लिए left child 11 आजाएगा और right child आजाएगा 15 तो हम चेक करेंगे कि 12 अगर बड़ा है left से या right से यहाँ पर right से मतलब कि हमारा right child इससे बड़ा है 12 से तो हम क्या गरेंगे a of i के अंदर अपना right child जो है उसको रख देंगे यानि कि a of 0 के अंदर 15 चला गया तो यह यहाँ से कट हो जाएगा यह 15 यहाँ आजाएगा और 12 यहाँ पर आजाएगा लेकिन अब आप एक चीज़ देखिए यह तो चलो हो गया हीप इफाई सही बन गया हीप हमारा अगर इसमें और elements जुड़े होते तो क्या होता अगर यहाँ पर यह 8 और 30 भी जुड़े होते तो अभी यह maximum हीप नहीं है इस 30 को यहाँ लाना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे हमारा आई यहाँ पर रखा है हम आई को पहले यहाँ लेएंगे तो आई के अंदर मैंने डाल दिया आर सी राइट चाइल्ड की पोजिशन तो आई आ गया यहाँ पर अब यहाँ यहाँ से कट हो गया अब आई यहाँ पर है अब यह फिर से अपना left child औ left child इससे बड़ा है तो a of i यानि की a of 2 के अंदर वो अपना वह वाला child रखते इसमें right child है तो 30 चला जाएगा तो यहाँ यह कट होगा 30 हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा 12 तो इस तरीके से हमारा heapify हो जाएगा Thank you friends for watching this video and if you guys found this video helpful, then please do hit like button and also subscribe this channel to get more videos on computer science subjects. You can also drop your comments in the comment section below.